नमस्कार, बहुत स्वागत आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में, और मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. आज की तारीख से मुलाकात का सिलसिला गाजियाबाद में आरंभ हो रहा है। आज गाजियाबाद में हम उपलब्ध हैं, मुलाकात करने आप आ सकते हैं। आज भी, कल छुट्टी रहेगी, 15 अगस्त हम लोग का स्वतंत्रता दिवस, कल भी आ सकते हैं। मिलकर कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। और कल की तारीख जो है वह आप लोगों के लिए 50% डिस्काउंट की अंतिम तारीख है। इसके बाद पूर्णतः जो पूर्ववत हमारा परामर्श शुल्क है वो आपके लिए देय होगा जीएसटी सहित। प्रिय मित्रों, आप बनारस में भी मुलाकात कर सकते हैं, जहां पर हमारी उपलब्धता दिनांक 20, 21, 22 3 दिन रहेगी। बनारस में मिलने का अवसर आपको ईश्वरीय कृपा से प्राप्त होगा। कार्यालय के नंबर पर व्हाट्सएप करिए और मिलने का समय सुनिश्चित करिए। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
श्रावण माह शुक्ल पक्ष नवमी तिथि है आज सुबह दस बजकर तेईस मिनट तक। इसके बाद दसवीं तिथि का उदय रहेगा। चंद्रमा भी वृश्चिक में ही है। दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट तक अनुराधा नक्षत्र और उसके बाद ज्येष्ठा। अनुराधा शनि का नक्षत्र है और ज्येष्ठा बुध का नक्षत्र है। तो आज राशि तो एक ही है वृश्चिक, लेकिन नक्षत्र दो रहेंगे, अनुराधा और ज्येष्ठा, शनि और बुध। योग रहेगा ऐन्द्र, तदनुसार दिनांक 14 अगस्त दिन बुधवार। बुधवार को राहु काल का समय दोपहर 12 से 1:30 और गुलिक काल का समय जरूर नोट कर लीजिएगा। गुलिक काल का समय रहेगा सुबह 10:30 से 12 बजे तक। जैसे राहु काल में आप नए और शुभ काम न करें तो बेहतर है। गुलिक काल में आप नया और शुभ काम का आरंभ अगर करते हैं तो काम आपके बनते हैं, सकारात्मक ऊर्जा आपके लिए संचालित होती है। मेष से लेकर मीन तक चर्चा अब आज के राशिफल की। मेष राशि, हर परेशानी से बाहर निकलने का अवसर आपको प्राप्त होगा। सकारात्मकता के साथ तेजी से आगे बढ़ने का अवसर मिलेगा। शिक्षा आपकी बहुत अच्छी चल रही है, शिक्षा में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं। व्यापार अनुकूलता के साथ है, बिजनेस में आपको अवसर प्राप्त होगा। बिजनेस में दिव्यता आपके साथ जुड़ी रहेगी। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को आप बेहतर करने में कामयाब होंगे।
शून्य से शिखर तक आज आप पहुंच सकते हैं। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा डामाडोल मामला दिखाता है, गवर्नमेंट सेक्टर को थोड़ा पकड़ कर चलने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल की कुछ कमी प्रदर्शित हो रही है। स्वास्थ्य के मामले में लीवर की समस्या आज हो सकती है। क्या उपाय करना है मेष वालों को? अगर आपकी राशि मेष है तो आज अपने मस्तक पर हल्दी का तिलक अवश्य लगा लें। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत बावन। वृषभ राशि, आठ, आज सातवें के चंद्रमा का प्रभाव द्वितीयेश और पंचमेश का नक्षत्र रहेगा, लेकिन दोपहर तक तो आज आपका पौ बारह शनि का नक्षत्र, ये आपके लिए बहुत सकारात्मक होता है। शिक्षा की स्थिति एक अलग जोन में आपको लेके जाती है। व्यापार बेहतरीन है, बिजनेस में आपको कुछ सोचने की आवश्यकता नहीं है, कुछ बेहतर परिणाम आज आपको प्राप्त होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ चिंता का विषय देता है, प्राइवेट सेक्टर को संभालें, अचानक कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र हर कदम पर सकारात्मक शुभ परिणाम के साथ चल रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता बनी हुई है। दाम्पत्य जीवन को थोड़ा सा संभल कर चलाने की आवश्यकता है। पति पत्नी के बीच तालमेल की कुछ कमी चंद्रमा के कारण जागृत होगी। स्वास्थ्य के मामले में आज खांसी की संभावना है और जुकाम भी हो सकता है। चंद्रमा आपकी राशि को देख रहा है उच्च दृष्टि से। हालांकि अनुशासित जीवन शैली चीजों को सगम, सुगम करेगी। क्या उपाय करना है? तो प्रयोग की जहां तक बात है, आज प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, आइए आपके लिए प्रभाव आज छठे भाव से जागृत हो रहा है। अकस्मात कुछ स्थितियां आपके लिए प्रतिकूलता के साथ चल रही हैं। शिक्षा की स्थिति अचानक कुछ नुकसान दे सकती है। शिक्षा में परेशान महसूस करेंगे। व्यापार आपके लिए कुछ बेहतर रास्ता खोल रहा है। बिजनेस में आपके लिए नेक्स्ट लेवल का प्रभाव दिखेगा। प्राइवेट सेक्टर दमदार प्रभाव दिखा रहा है। प्राइवेट सेक्टर में परिस्थिति बहुत बेहतरीन है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को आप संवार सकते हैं। आज गवर्नमेंट सेक्टर में अपनी प्रेजेंस आज आप फील करा सकते हैं।
दाम्पत्य जीवन की स्थिति की बात करें तो पति पत्नी उतार चढ़ाव के साथ मुश्किल की स्थिति आती है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन मिथुन राशि, मानसिक परेशानी और डाइजेशन को लेकर के परेशान हो सकते हैं। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर उल्टी हथेली पर दो बूंद सरसों का तेल लें। ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः कहते हुए किसी पौधे के नीचे डाल दें। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत पचास। कर्क राशि, यहां चंद्रमा पंचम को जागृत कर देगा। आज सब कुछ बहुत बेहतर होने के चांसेज हैं। पढ़ाई बहुत अनुकूल रहेगी, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं रहेगा। शिक्षा की स्थिति हर तरह से आपके लिए उत्तम परिणाम दिखाएगी। व्यापार कुछ मामलों में आपको परेशान कर सकता है, बिजनेस में उलझनें बढ़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा और सकारात्मक प्रभाव दिखाएगा। परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी। सरकारी क्षेत्र बेहतर स्थिति में लाएगा, गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति बेहतर रहेगी। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के साथ तालमेल को बैठाने में आप कामयाब रहेंगे। हर कदम पर आपको अनुकूलता मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में सांस की दिक्कत और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर हल्दी का तिलक लगा लीजिए। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत पचास। चर्चा सिंह राशि की। यहाँ चंद्रमा अपनी प्रेजेंस चतुर्थ भाव में रखते हुए दसम को पूर्ण दृष्टि से देखेंगे। पढ़ाई में कई प्रकार की स्थितियां डावाडोल होंगी, पढ़ाई बहुत अच्छी नहीं चलेगी, अचानक कुछ नुकसान हो सकता है शिक्षा के क्षेत्र में। व्यापार लेकिन आप कुछ अच्छा आज उठा सकते हैं, बिजनेस में किसी प्रकार की समस्या नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर जैसा आपने सोचा है उससे कहीं ज़्यादा बेहतर प्रभाव दिखाएगा। सरकारी क्षेत्र इधर उधर की बातों से आपको परेशान करेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में अचानक किसी उलझन में फंस सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, अवसर अच्छे मिल जाएंगे, पति पत्नी के साथ तालमेल बैठेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की समस्या और आंख की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर उल्टी हथेली पर गुलाब जल ले लीजिए, अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। कन्या राशि, तृतीय भाव को आज बल देता हुआ चंद्र कई मामलों में आपको परेशान कर सकता है। आज षष्ठेश का नक्षत्र भी है अनुराधा। कन्या राशि वालों के लिए दिन उतार चढ़ाव भरा रहेगा। पढ़ाई में कई प्रकार से आपको परेशान होना पड़ सकता है। शिक्षा की स्थिति उलझन पैदा करेगी। व्यापार को लेकर के थोड़ा सजग रहिए। बिजनेस में अचानक किसी मोड़ पर आकर के आप उलझ सकते हैं। बिजनेस की स्थिति को संवारें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नई आरंभ की तरफ इशारा करता है। प्राइवेट सेक्टर को सकारात्मक परिणाम के साथ लेकर के चल रहे हैं। सरकारी क्षेत्र थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव दे रहा है, लेकिन आप उसको संभाल सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत अच्छा बैठेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द की शिकायत और लीवर की समस्या दिखाता है। प्रयोग क्या करना है? आज कन्या राशि वालों को भगवान श्री हरि का ध्यान करना है। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करें। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। तुला राशि, आपके लिए आज का दिन बहुत अनुकूल है। पढ़ाई में सुधार हो रहा है। शिक्षा के लिए आज कुछ नया आरंभ कर सकते हैं। व्यापार हर कदम पर आपके लिए अनुकूल स्थितियों में लेकर आएगा। बिजनेस में आपके लिए किसी प्रकार की दुराव की स्थिति नहीं है। प्राइवेट सेक्टर को जितना आप बल दे सकते हैं, आपके लिए सब प्रकार से सकारात्मक रहेगा। सरकारी क्षेत्र सकारात्मकता को आरंभ कर रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता रहेगी। दाम्पत्य जीवन तुला राशि थोड़ा बहुत उलझन तो पैदा होगा मंगल की स्थिति के कारण। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन सांसों की दिक्कत, आंख की समस्या और लीवर की समस्या दिखाता है। क्या प्रयोग करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर तुला राशि वालों को आज भगवान शिव का ध्यान करना है और शिवालय अवश्य जाएं। आज शिवालय जाकर के एक चुटकी गोपी चंदन हल्का सा चाहें तो गीला कर लें और शिवलिंग पे अर्पित कर दें। शिवलिंग पे कोई भी सुगंधित वस्तु, खास तौर पे चंदन आदि, जिसका लेप शिवलिंग पर होता है, आप ज्योतिर्लिंगों में भी देखते हैं कि अलग-अलग तरह के सुगंधित द्रव्य लेप किए जाते हैं शिवलिंग पर। भगवान महादेव की प्रसन्नता के निमित्त उनकी, उनका श्रृंगार होता है। हर तरह से जो जो उनको प्रिय शास्त्रोक्त वर्णित है उसमें से एक चंदन भी है, तो आप इसे अर्पण करिएगा। तुला राशि, शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृश्चिक राशि, चंद्रमा आपकी राशि को आज जागृत करेंगे। शिक्षा की स्थिति आज बहुत अच्छी है, पढ़ाई में सुधार है। व्यापार तकलीफ दे रहा है, थोड़ा सा इस पर कंट्रोल करने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर अचानक से किसी मोड़ पर आकर आपको आज कष्ट दे सकता है। ज़्यादा इधर उधर उलझने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल स्मूथ चलिए, लाइन पे चलिए, लीक पे चलिए, बेहतर होगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए आज कुछ बड़े चैलेंजेस सामने दिखाई देंगे। चंद्रमा आपकी राशि पर है, आज आप लाइमलाइट में रहेंगे, आज कार्य क्षेत्र में आप पर फोकस रहेगा, तो थोड़ा अपने आप को जितना अनुशासित और साध के रखेंगे उतना बेहतर होगा। दाम्पत्य जीवन, चंद्रमा की उच्च दृष्टि आपके सप्तम भाव पर पड़ रही है। चंद्रमा चूंकि वृश्चिक के लिए भाग्येश होता है, तो आज भाग्य का साथ आपकी मैरिड लाइफ को अवश्य प्राप्त होगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की समस्या, जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए भैया अगर आपकी राशि वृश्चिक है? आज वृश्चिक राशि वालों को प्रयोग के तौर पर भगवान शिव का ध्यान करके शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करें। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। धनु राशि, चंद्रमा का प्रभाव द्वादश भाव में रहेगा। थोड़े उतार चढ़ाव वाले दिन आज कहे जा सकते हैं। पढ़ाई बहुत अच्छी नहीं है, शिक्षा में आपका प्रभाव थोड़ा सा मुश्किल पैदा कर रहा है। व्यापार बेहतरीन है, बिजनेस की चिंता न करें, आपके लिए अनुकूलता रहेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम दिखा रहा है। चीज़ों को साध कर अच्छा करने का प्रयास करिए। सरकारी क्षेत्र कुछ नया करेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ नया होगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के साथ घूमने टहलने के कार्यक्रम आज बन सकते हैं। कुछ बाहरी प्रभाव दिखाई देगा। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की समस्या और पेट की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर किसी छोटे बच्चे को अपने हाथों से कुछ खाने पीने की वस्तु देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मकर राशि, यहाँ चंद्रमा आ गए एकादश भाव में। नए योजनाओं के लिए आज का दिन बहुत अनुकूल है। नई नई योजनाएं बना सकते हैं। पढ़ाई में आज बहुत कुछ बेहतर होने जा रहा है। शिक्षा की स्थिति हर तरह से आपके लिए अनुकूल है। व्यापार में मामला कुछ दब सकता है। व्यापार की स्थिति को संवारें, बेहतर करें। प्राइवेट सेक्टर कुछ नया आरंभ दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ नया और बड़ा हो रहा है। सकारात्मक स्थिति पैदा होगी। सरकारी क्षेत्र को सुधारने में आपको कुछ बड़ी कामयाबी मिलेगी। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए बड़ी कामयाबी मिलेगी। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल कम है, इस पर बहुत फोकस करने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट की समस्या, आंखों की दिक्कत और लीवर की दिक्कत हो सकती है। मकर राशि, प्रयोग के तौर पर आज भगवान गणेश का ध्यान कर लें। ओम गंग गणपतये नमः, ओम गंग गणपतये नमः, इस मंत्र का जाप करें। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत पचास। कुंभ राशि, आपके लिए आज का दिन कुछ नए आरंभ की तरफ इशारा करता है। दसम में चंद्रमा का प्रभाव है। पढ़ाई बहुत बेहतरीन, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं। व्यापार की स्थिति कई तरह से आपको परेशान कर सकती है। बिजनेस पर थोड़ा कंट्रोल करने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नए शुरुआत के लिए कुछ आज मित्रों का साथ और सलाह मशवरा अवश्य लें। सरकारी क्षेत्र कुछ बेहतर करने का चांस मिलेगा और आप अपने आप को प्रूव करेंगे। दाम्पत्य जीवन, जल्दीबाजी, वाणी पर थोड़ा सा अंकुश लगाना, ये सब ध्यान देना होगा। आज चीज़ें थोड़ी सी मैसी और बिगड़ी बिगड़ी सी लगेंगी। कुंभ राशि, स्वास्थ्य के मामले में हार्ट की प्रॉब्लम और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? अगर आपकी राशि कुंभ है तो आज उपाय के लिए तुलसी की एक पत्ती सुबह सुबह पहले आहार के रूप में ग्रहण करें। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत चौवन। मीन राशि, मीन राशि वालों के लिए आरंभ बहुत उत्तम रहेगा आज। आज का दिन आपके लिए चंद्रमा के एक बेहतर पोजीशन पर रहने का परिणाम दिखाएगा, अर्थात आज चंद्रमा भाग्य भाव में होने का आपको बहुत बड़ा इनाम देगा। पढ़ाई आपके लिए बहुत कुछ बेहतर कर रही है, शिक्षा में लाभ हर कदम पर होगा। व्यापार के लिए आपको रिस्क थोड़ा सा कम लेना चाहिए, बिजनेस में बहुत ज़्यादा रिस्क लेना आपके लिए उत्तम नहीं है। प्राइवेट सेक्टर कुछ बेहतर परिणाम की तरफ इशारा करता है, अर्थात प्राइवेट सेक्टर वाले जो जॉब करते हैं उनके लिए कुछ नया शुरू हो रहा है। सरकारी क्षेत्र को बेहतर करने के लिए आपको सोच समझकर निर्णय लेना होगा। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए चीज़ें अनुकूल हो रही हैं। दाम्पत्य जीवन मामला थोड़ा आज नज़दीकियों में कमी रहेगी, तो दाम्पत्य जीवन पर थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है। लव लाइफ जैसा आपने सोचा है उससे कहीं ज़्यादा बेहतर रिजल्ट मिल रहा है। स्वास्थ्य के मामले में चीज़ें उलझी उलझी सी लगेंगी, लेकिन आप उसको नियंत्रण में ला सकते हैं। क्या उपाय करना है, आज प्रयोग के तौर पर आपको बहुत प्यारा सा उपाय बताते हैं। अगर आज आपके लिए मीन राशि है तो कच्चा दूध और शहद शिवलिंग पे अर्पण करें। शुभ रंग आपके लिए आज ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। राशियों की स्थिति के बाद अब आज का सक्सेस की चीजों को सफल करने के लिए आप पर ईश्वरीय कृपा अपने आप बरस रही है। क्या उपाय करना है, देखिए, अगर आपको सफलता चाहिए तो सक्सेस की एक बहुत बड़ा प्रयोग होता है। प्रयोग के तौर पर दही और चीनी दाहिनी हथेली पर रख लें और अपने इष्ट का ध्यान करें और सुबह-सुबह इसका सेवन कर लें। प्रातःकाल घर से पग निकालने से पहले। शुभ रंग आपके लिए बस इतना सा करिए। वो तो फ्लो में उपाय के बाद हम शुभ रंग बोलते हैं तो फ्लो में बोल गए, वो तो राशियों में हमने बता दिया है। प्रयोग करते हैं अब आज का भाग्याक्षर। मेष, ला अक्षर, वृषभ, वा, मिथुन, का अक्षर, कर्क, सा, सिंह, पा अक्षर, कन्या, या, तुला, हा अक्षर, वृश्चिक, भा, धनु, गा अक्षर, मकर, था, कुंभ, जा अक्षर, मीन, या। शुभ भाग्याक्षर को सादे चौकोर कागज पर लिखना है और अपने पास रख लेना है। और अब चलते चलते आज का आयुष्मान भव है। अगर आज दिनांक 14 अगस्त को आपका जन्म हुआ है किसी भी वर्ष, तो उपाय आपके लिए इस वर्ष को शुभ करने का, चूंकि आज अनुराधा और ज्येष्ठा दो दो नक्षत्र हैं, तो एक पीपल का पौधा और 11 तुलसी के पौधे कहीं लगा दीजिएगा। ये दो प्रयोग अगर आप करते हैं तो आपके लिए कुछ चीज़ें बहुत सकारात्मक और बड़ी होती हैं। अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो 3 बरगद का पौधा और 4 नीम के पौधे कहीं लगाएं, पति पत्नी दोनों। बहुत संतुलन में रहेंगी चीज़ें, अनुकूल स्थितियां रहेंगी, सकारात्मकता रहेगी और आप उन्नति करेंगे। चर्चा करेंगे अब आगे आपसे विदा लेने का। मस्त रहें, प्रसन्न रहें, सुखी रहें और मुलाकात कर सकते हैं। गाज़ियाबाद हम आ चुके हैं, आज से लेकर 19 तक, रक्षाबंधन तक गाज़ियाबाद, 20, 21, 22 ये 3 दिन हमारे आपके लिए रहेंगे बनारस में। तो अपॉइंटमेंट नंबर चल ही रहा है, ज़रूर आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करें और मिलने का समय सुनिश्चित करें। बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद। अनुमति दीजिएगा, अपना ख्याल रखें। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।